हेलो वेलकम टो इस्टेडी क्लासेस यह एक्सरसाइस है 3.3 तो अब देखते हैं कोशन नमबर 3 का 5 नमबर तो कोशन कुछ इस प्रकार है कि यदि किसी भीन के अंग्स और हर दोनों में 2 जोड दिया जाए यानि एक भीन है यानि अंग्स में और हर में अगर 2 को एट किया यदि अंग्स और हर दोनों में 3 जोड दिया जाए तो वो 5 पटे 6 हो जाती है वो भीन्य ग्याद कीजिए तो यहां पर हमें अंग्स तथा हर दोनों ग्याद करना है तो कोशन को समझते हैं फ्रेले थोड़ा मान लेते हैं कि माना अंग्स बराबर एक्स तथा माना हर अंग्स और हर हमने मान लिया तो कोशन में क्या कहा गया है कि यदि किसी भीन्य के अंग्स और हर दोनों में तो एक्स बटे वाई उपर वाले सेंख्या को अंग्स कहते हैं तथा नीचे वाला सेंख्या को हर कहते हैं दोनों में 2 जोड दिया जाए यानि प्लस 2 प्लस 2 तो वो 9 बटे 11 हो जाता है यही कहा गया है तो सबसे पहले तो हमने इस कोशन से मतलब कुछ बाते कही गई थी तो उससे हमने रेथिक समी करन बना लिया अब इसे क्या करेंगे क्रॉस मल्टिफिकेशन कर लेते हैं तो 11 इंटू X हो जाएगा 11 X प्लस 11 इंटू 22 इस उकल 9 इंटू Y 9 Y प्लस 9 इंटू 21 तो 11 X और यह जो 9 Y है इससे इधा ले आते हैं तो minus 9 Y और plus 18 minus 22 तो 11 X minus 9 Y इस उकल plus 18 minus 22 कितना हो जाएगा minus 4 तो इसे मानते हैं सम्मी करन 1 फिर देखिए कोसेन में क्या कहा गया है कि यदि अंग्स और हर दोनों में 3 जोड दिया जाए जैसे कि हमने X तथा Y के साथ 2 को जोड़ा था वहीं के स्थान पर तगा 3 जोड दिया जाए यानि X प्लस 3 और Y प्लस 3 तो वह क्या हो जाती है तो वह 5 बटे 6 हो जाती है यहीं कहा गया है कोसेन में फिर से हम लोग इसी तरह क्रॉस मल्टिफिकेशन कर लेते हैं सबसे पहले 6 इंटू X 6 X प्लस 6 इंटू 3 18 5 इंटू Y 5 Y और 5 इंटू 3 15 अब क्या करेंगे 6 X यह जो 5 Y है इधा लाएंगे तो माइनस 5 Y प्लस 15 और यह प्लस 18 जब इजुकल के उधर जाएगी तो माइनस में चेंज हो जाएगी तो प्लस 15 और माइनस 18 हो जाएगा माइनस 3 तो अब क्या करेंगे इसमें इस समीकरन से हम सबसे पहले इस समीकरन से X निकालेंगे मतलब X के रूप में निकालेंगे तो माइनस 3 यह जो माइनस 5 Y था है वो प्लस 5 Y में चेंज हो जाएगा और X is equal माइनस 3 प्लस 5 Y बटे 6 यह हो गया तो हम लोग यह कर सकते हैं कि X बराबर यह जो माइनस 3 है 5 Y को पहले लिखते हैं और यह माइनस 3 को इधर लिखते हैं बटे 6 तो अगर हम इस X के मान को इस X के मान को जो यहाँ पे X निकला है अगर इस X के मान को समिकरन 1 में जो यहाँ पे X है इसमें include कर दे तो सबसे पहले हमारा Y जो है वो निकल जाएगा तो अहीं करते हैं लिखेंगे समिकरन 1 में X के मान को रखने पर तो क्या है 11 X इस समिकरन को ध्यान में रखिए इस बारे समिकरन को तो क्या है 11 X अब X के जगा X नहीं लिखेंगे क्योंकि X यहाँ पे निकल चुका था तो X के जगा यह लिखते हैं 5Y मानेस 3 बटे 6 प्लस 9Y है प्लस 9Y इस उकल मानेस 4 एही होगा अब क्या करेंगे 11 X 5Y 11 X 5Y को गुना करेंगे तो 55Y प्लस मानेस मानेस यह मानेस है 11 X 3 33 बटे हो जाएगा 6 और मानेस 9Y तो हो गई और मानेस 4 अब 50 अब इन दोनों के बीच क्या करते हैं ले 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 हैं तो यहा हो जाएगा 6 और 6 को 6 से डिवाइट करेंगे तो होगा 1 फिर 1 को 55Y से गुना करेंगे तो होगा 55Y फिर 1 को 33 से गुना करेंगे तो होगा 33 और यहां पर माइनेस 9Y है तो बटे में 1 है तो 1 को 6 से डिवाइट करेंगे तो होगा 6 और 6 इंटू 9 1 हो जाएगा 54Y इस उकोल माइनेस 4 तो क्या हुआ था 55Y-33-54Y-6-4 रही आया था अब क्या करेंगे 6 को माइनेस 4 से सबसे पहले तो मतलब क्रोस मल्टिफिकेशन अगर किया जाए क्रोस मल्टिफिकेशन अगर किया जाए तो 55Y-33-54Y-6-6-24 और 50Y से-54Y अगर होता है तो बच जाएगा Y-33-24 तो Y बड़ाबर हो जाएगा माइनस 24 प्लस 33 तो Y बड़ाबर निकल गया 9 Y बड़ाबर तो निकल गया 9 यानि हमने जो माना अंग हर माना था Y तो Y बड़ाबर निकल गया 9 अब X निकलना है तो अगर इस Y के मान को हम हम समिकरन मतलब इस X मतलब इस समिकरन में रख दे इसे मानते हैं समिकरन 2 तो अगर हम Y के मान को समिकरन 2 में रखते हैं यानि Y के स्थान पे अगर हम लोग 9 रखते हैं यहाँ पे तो X का मान निकल जाएगा आसानी से तो समिकरन 2 क्या है x is equal 5y minus 3 बटे 6 दिखेंगे y के मान को समिकरन 2 में रखने पर तो समिकरन 2 में क्या था x is equal 5y minus 3 बटे 6 x is equal 5y अब y के सांटे क्या रिखेंगे 9 और minus 3 बटे 6 तो 5 इंटू 9 हो जाएगा 5 इंटू 9 54 minus 3 नहीं सॉरी 5 इंटू 9 हो जाएगा 45 और minus 3 बटे 6 तो 45 से minus 3 होगा तो हो जाएगा 42 बटे 6 यानि 7 तो x निकल गया 7 यानि जो अंग्स हमने माना था x वो निकल गया 7 और हर निकल चुका 9 मुआ ज मुआ जो जाएगा 95 हच्ब ब wellness 6 9 10 10 बड़ता कर दान को